साथियों आपके तप से और हम सब के साजा प्रयासों से महामारी के इस हमले को आपने काफी हद तक सभाला है लेकिन अभी संतोष का समय नहीं है हमें अभी एक लंबी लड़ाई लड़नी है अभी हमें बनारस और पुरवान चल के ग्रामिर्म इलाकों पर भी बहुत ध्यान देना है और अब मंत्र हमारा क्या होगा हर व्यवस्ता के लिए हर इकाई के लिए नया मंत्र यही है जहां बिमार वही उपचार यह हम भूले नहीं जहां बिमार वही उपचार जितनी हम उपचार उसके पास ले जाएंगे उतना हमारी हेल्थ व्यवस्ता पर दबाव बहुत कम होगा और इसलिए हमारी सारी व्यवस्ताएं जहां बिमार वही उपचार इस सिध्धान पर और दूसरी बात माइक्रो कंटेंडमेंट जोन काशी ने भहुत सफलता पुर्वक उस पर ध्यान के इंदित किया और उसका लाब मिल रहा है माइक्रो कंटेंडमेंट जोन बनाकर जिस तरह आप शहर एव गाउं में गर गर दवाएं बांट रहे हैं आपने मेडिकल की कीट पहुँचाईए गाउं के लोगों तक ये बहुत अच्छी पहल है इस अभियान को गरामीन इलाकों में जितना हो सके उतना व्यापक करना है डॉक्टर्स लैब्स और ये मार्केटिंग कंपनियों को एक साथ जोड़ करके काशी कबच नाम से तैली मेडिसिन की सुविधागी ये भी काशी का बहुत इनोवेटिव प्रहोग है इसका लाप गाओं गाओं में लोगों को मिले इसके लिए विशेश जागरुता अभियान भी चलाना चाहिए इसी तरह यूपी में कई सीनियर और यूआ डॉक्टर्स ब्री ग्रामीन इलाकों में तैली मेडिसिन के माद्दम से सेवा कर रहे हैं उनको साथ लेकर इसे और व्यापक किया जा सकता है कोवीड के खिलाब गाओं में चल रही लड़ाई में हमारी आशा बरकर और एन्यम बेनों की भी भूमी का बहुत एहम है मैं चाहूंगा कि इनकी क्षमता और अनुभव का भी जादा से जादा लाब लिया जाए साथियों सेकन्ड वेव में हमने वैक्सिन की सुरख्षा को भी देखा है वैक्सिन की सुरख्षा के चलते काफी हद तक हमारे फ्रंट लाइन वरकर्स सुनिश्चित रहे कर लोगों की सेवा कर पाए यही सुरक्षा कवच आने वाले समय में हर व्यक्ति तक पहुँचेगा हमें अपनी बारी आने पर वैक्सिन जुरू लगवानी है कोरोना के खिलाप हमारी लडाई जैसे सामोहिक अभ्यान बन गई है वैसी ही वैक्सिनेशन को भी हमें सामोहिक जिम्मेदारी बना रहा है देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर